हाय एवरीवन, आप सभी लोगों का चैनल में स्वागत है। आज जो वीडियो है लिटरेरी टर्म से, आप सभी की रिक्वेस्ट पे I have made it allusion, A L L U S I O N, allusion. Actually allusion English literature में क्या है, अगर हम इसको बोलें तो ये एक प्रकार का इनडायरेक्ट रेफरेंस है। इनडायरेक्ट का मतलब होता है हम किसी, किसी चीज़ को अगर बताना चाहें तो बहुत बड़े कोई भी फिलोसोफर है, कोई भी बड़ी बात है, भगवान है, या कोई भी किसी का बहुत बड़ी सेलिब्रिटी, इन सब का हम एक रेफरेंस दे के एक बात को कह देते हैं, उसका नाम ना लेते हुए इनडायरेक्टली अगर हम बोले तो समझ जाओ कि बस उसकी बात हो रही है, ठीक है। तो उस चीज़ को हम कहते हैं कि इनडायरेक्ट रेफरेंस देते हुए अगर हम किसी चीज़ को यूज़ कर रहे हैं, that is known as allusion. ये ए है, एक होता है इल्यूजन, वो भ्रम होता है, उससे मत आप कंफ्यूज होइएगा। This is illusion, this is भ्रम। हम बोल रहे हैं एल्यूजन, जिसको कहते हैं इनडायरेक्ट रेफरेंस। तो इसको पहले पढ़ लेते हैं, ये आया कहाँ से। इसकी जो ओरिजिन है वो एक लैटिन वर्ड से आई है, और लैटिन वर्ड का मतलब अगर हम इसके आगे प्रीफिक्स डाल दें तो इसका मतलब होता है ल्यूडर, ल्यूडर, एल्यूडर, ए लग जाता है इसके आगे, जिसका मतलब होता है खेल, प्ले। और एल्यूडर लग गया तो इसका मतलब प्ले टुगेदर, मतलब टुगेदर खेलना, ये इसका वो है, ओरिजिन है। अब मैं इसको थोड़ा सा डिफाइन कर सकती हूँ आपको, तो देखिए क्या है ये। इनडायरेक्ट रेफरेंस है जो बनाया जाता है स्पीच में, या तो बोलते वक्त या लिखते वक्त, लिखते वक्त टू अ पर्सन, किसी आदमी के लिए, किसी कैरेक्टर के लिए या किसी किताब के लिए। तो हम कोई भी ऐसी स्पीच जिसे हम लिख रहे हो किसी पर्सन के लिए, कैरेक्टर के लिए या किताब के लिए, और उसको इनडायरेक्ट रेफरेंस देते हुए अगर हम बोल रहे हो तो that is एल्यूजन। नेक्स्ट इसको आगे देखते हैं। इसको हम एक तरीके का कह सकते हैं कि ये जस्ट एक पासिंग कमेंट है, किसी को हम रिमार्क दे रहे हैं, किसी को हम कमेंट दे रहे हैं। अभी आप उदाहरण से बहुत अच्छा समझ जाएंगे। किसी को हम टिप्पणी कर रहे हैं किसी के ऊपर, किसी को किसी की उपाधि दे रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर होता क्या है, जो राइटर्स होते हैं वो ये उम्मीद करते हैं कि रीडर्स, जो पढ़ने वाले, जो पाठक हैं, उनको इस एल्यूजन का नॉलेज होना चाहिए। कहने का मतलब ये है कि जितने भी राइटर्स हैं, जब वो एल्यूजन, जिसे कहते हैं इनडायरेक्ट रेफरेंस की अगर बात करते हैं, तो वो ये मानकर चलते हैं कि भाई जो मेरे पाठक हैं, जो इन किताबों को पढ़ेंगे जिसमें मैंने एल्यूजन यूज़ किया है, तो ये संभव है कि उन्होंने इस चीज़ के बारे में उन्हें जानकारी होगी कि हम किसको संबोधित करते हुए इनडायरेक्ट रेफरेंस किसी आदमी को, किसी वर्क को दे रहे हैं, ठीक है। तो जैसे अब एग्जाम्पल से आप बहुत अच्छा समझ सकते हैं। जैसे मैंने एक उदाहरण लिया, देखिए, don't act like a Romeo in front of her. अब हम कहते हैं ना, आप सभी लोग जानते हैं विलियम शेक्सपियर जी का एक बहुत ही पैशनेट लवर रहता है, जिस कैरेक्टर का नाम रहता है रोमियो। तो उसको रोमियो, जिसे पैशनेट, बड़ा जुनून भरा वाला लवर होता है, तो अब इस लड़के का नाम न लेते हुए सीधा बोल दिया कि भाई तुम उस लड़की के सामने अपने आप को रोमियो मत समझो, तुम इतना मत समझो कि तुम बड़े जुनूनवादी लवर हो। तो रेफरेंस किसका दे दिया उस लड़के को इनडायरेक्ट रूप में, उसको रोमियो बना दिया। This is allusion. और उदाहरण से समझ लेते हैं, आपको पता है रोमियो एंड जूलियट का वर्क है ये, सो पता ही होगा आपको, शेक्सपियर का है। नेक्स्ट है जैसे this place is like the garden of Eden. अब आप जानते हैं गार्डन ऑफ एडन, जो गार्डन ऑफ एडन है ये किसको कहा जाता है, ये आप सब जानते हैं, जिसे हम बोलते हैं ना बाइबल में इस चीज़ का रेफरेंस है गार्डन ऑफ एडन, जिसको हम बोलते हैं स्वर्ग का बगीचा। कहते हैं ना this place, ये जगह तो बिल्कुल ऐसी है मानो कि स्वर्ग में आ गए हो, स्वर्ग का बगीचा जैसे। तो ये एक बिब्लिकल एल्यूजन इन्होंने यूज़ किया है जो कि किताब जेनेसिस में मिलता है। तो रेफरेंस उस जगह को, उस प्लेस को इनडायरेक्ट वे में क्या बना दिया, स्वर्ग का बगीचा बना दिया। This is called allusion. एक और उदाहरण देखिए, जैसे बोलते हैं हम who is the Newton of our college. अब इंटेलिजेंट, जिस इस, किसी इंसान को जीनियस अगर बताना हो, बहुत ही बुद्धिमान, सर्वश्रेष्ठ, तो उसको इनडायरेक्ट रेफरेंस दे दिया न्यूटन का। जैसे होता है ना हर किसी की क्लास में बुद्धिमान व्यक्ति होता है, कोई बुद्धिमान चाइल्ड होता है, स्टूडेंट होता है, तो उसको किसकी उपाधि दे दी, न्यूटन, क्योंकि पता है न्यूटन को किसके लिए जाना जाता है, फॉर his genius, ठीक है। तो उसको हमने इनडायरेक्ट रेफरेंस दे दिया उस कॉलेज के स्टूडेंट को, that is Newton. This is allusion. समझ में आ रहा होगा I think. और उदाहरण देख लेते हैं, जैसे he was called Hamlet because of his procrastinating nature. देखिए प्रोकेस्टिनेटिंग का मतलब भी लिखा है मैंने, टाल मटोल की आदत। टाल मटोल का मतलब क्या है, अरे नहीं भाई आज नहीं कल कर लेंगे, कल नहीं परसों कर लेंगे, मतलब हर काम को अगले दिन के लिए छोड़ देना, आलस करके, प्रोकेस्टिनेट कहते हैं, ठीक है। तो आपने जब हैमलेट पढ़ी है तो आपको पता है कि हैमलेट जो एक कैरेक्टर है उसमें वो बार-बार अपने डिसीजन नहीं ले पाता, इनडिसिसिव बिहेव उसका डिसीजन रहता है, पता होने के बाद भी कि कौन उसके फादर को मारे, नोइंगली कि भाई उसके अंकल को, आपको पढ़ पूरा प्ले आपने पढ़ा, आप जानते हैं कि हैमलेट में होता क्या है। तो उसकी आदत रहती है कि जान कर भी वो कहता है कल इसका डिसीजन लूँगा मैं, जब सब चीज़ क्लू मिलेगी तब करूँगा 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 के चक्कर में वो पता ही नहीं कर पाता। तो he is a procrastinating nature दिखाया जाता है हैमलेट में। तो वो इसी तरीके से यहाँ पर हैमलेट को रेफर कर दिया किससे? किसी लड़के से। He was called because Hamlet उसको हैमलेट बोला जाता था। क्यों बोला जाता था? क्योंकि उसका प्रोकेस्टिनेटिंग नेचर था। एक और उदाहरण से आप समझा देते हैं तो आपको बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ जाएगा। The ship was sank like Titanic the ship was sank like a Titanic Titanic आप सभी लोग जानते हैं, बहुत बड़ा शिप था, जहाज़ था, जो अपनी पहली ही जर्नी में क्या हो जाता है, रेक। रेक का मतलब क्या होता है? नष्ट हो जाता है, दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है, ठीक है ना? तो the ship मतलब वो जो, जो जहाज़ था वो डूब गया। किसके समान डूब गया? जिस प्रकार एक टाइटैनिक डूबी थी। टाइटैनिक का टाइटल दे दिया, इनडायरेक्ट रेफरेंस दे दिया टाइटैनिक का शिप को, कि उसी प्रकार ये शिप भी क्या हो गई, डूब गई। I hope आप सभी को ये समझ में आया होगा। बहुत आसान भाषा में समझाने की कोशिश करी है एल्यूजन। अब आपको एल्यूजन से रिलेटेड कोई डाउट नहीं होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो please like, share and subscribe. ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, good luck for your exam preparation.